अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद हुसैन। दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों के सामने बदलते भारत का कुछ तस्वीर रखूंगा। इसको देखकर आप लोग बताइएगा क्या ये पहले भी हो रहा था या फिर 2014 के बाद से ये चलता आ रहा है। एक डेमोक्रेटिक देश में, एक लोकतांत्रिक देश में ये सब कुछ हो रहा है और नेता, मंत्री, प्रशासन, हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सारे के सारे मूक बधिर बने हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, इस पर बिल्कुल खुलकर बात करूंगा, विस्तार से बात करूंगा। जिन लोगों को बुरा लगे इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, साथ में ये भी आप लोगों को दिखाऊंगा, बताऊंगा किस तरह से मुसलमानों को फंसाने के लिए एक प्री प्लानिंग बनाई जाती है, पहले से जाल बिछाया जाता है, षड्यंत्र रचा जाता है। मुसलमानों को फंसाने का नया साजिश, नया प्लानिंग, नया कड़ी। और सबको लगता है कि मुसलमान पत्थरबाजी करते हैं, मुसलमान दंगा करते हुए पकड़े जाते हैं। कैसे मुसलमानों को फंसाया जाता है, किस तरह से साजिश रची जाती है, किस तरह से मुसलमान कौम के नौजवानों को फंसाया जाता है, उसका एक झलक मैंने कल की वीडियो में बताया था। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो पीछे जाकर देख सकते हैं। ऐसे भी आप लोग उस वीडियो को कैसे देख पाएंगे, मेरा छोटा मोटा चैनल है, दो चार लोग ही देखते हैं, यूट्यूब आगे वीडियो को मेरा प्रमोट करता ही नहीं। खैर, अगर आप लोग थोड़ा सा मेहनत करके पिछले वीडियो को, कल की वीडियो को अगर देखने की कोशिश करेंगे तो ज़रूर देख पाएंगे। खैर दोस्तों, पहले इसको देखिए कैसे मुसलमानों को फंसाया जाता है, कैसे मुसलमानों को फंसाने के लिए पहले से एक साजिश की जाती है, एक प्री प्लानिंग बनाई जाती है। ये हल्द्वानी की वीडियो फुटेज है, जरा इसको देखिए और समझने की कोशिश करिए कैसे मुसलमानों को फंसाया जाता है।
हमने पूछा कि आपकी गाड़ी में नंबर क्यों नहीं है, इनका जवाब ये है कि सरकारी गाड़ी में नंबर नहीं होती है। जबकि अच्छा अपना लेट मी संदीप बंदा है, ये बंदे ने मेरे को हाथ लगाया, मैंने इनको बताया कि पत्रकार है, उसके बाद भी ये बंदा मेरे को टच कर रहा है, मेरे फ़ोन को छीनने की कोशिश की इन्होंने और लाठी दिखा रहे हैं, ये लाठी दिखा रहे हैं। क्या आप पूछ सकते, देख सकते हैं गाड़ी में कोई नंबर नहीं है। अगर ये किसी को अरेस्ट करके ले जाते हैं तो क्या बताएगा कि कौन सी गाड़ी थी, कहाँ की गाड़ी थी। देख सकते हैं सर, दो गाड़ी है।
तो, तो देखा दोस्तों, बिना नंबर प्लेट की मोटरसाइकिल, वो भी दो दो। अब आप लोग जरा सोच कर बताइए, अगर इसी मोटरसाइकिल को पुलिस वाले किसी गलत काम के लिए, इलीगल काम के लिए इस्तेमाल करें, उस दंगे में, उस भीड़ में पुलिस वाले अगर गलत तरीके से इस्तेमाल करना चाहें, कर पाएंगे या फिर नहीं? या तो फिर आप लोग ये बताइए, कोई दंगाई अगर इसका इस्तेमाल करना चाहे, इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नहीं? क्योंकि पहले से ही उस मोटरसाइकिल में कोई नंबर प्लेट रखा नहीं गया। और दूसरा, अगर कोई पुलिस वाला इलीगल तरीके से किसी को उठाकर ले जाना चाहे तो बड़े आसानी के साथ में उस मोटरसाइकिल में ले जा सकता है, क्योंकि उसका कोई रिकॉर्ड मेंटेन नहीं होगा, उस मोटरसाइकिल का कोई नंबर प्लेट है ही नहीं।
और तीसरा, अगर किसी को फंसाना हो तो यही गाड़ी किसी के नाम पर चढ़ा दी जाएगी, किसी के सर पर चढ़ा दी जाएगी, जिसको फंसाना हो उसके सर पर चढ़ा दी जाएगी और बोला जाएगा देखो पत्थरबाज आए थे, क्योंकि फंस ना जाए इसलिए बिना नंबर प्लेट की बाइक लेकर आए थे, गाड़ी लेकर आए थे और पत्थर मारकर बड़े आसानी के साथ में निकल गए। ऐसे में आप लोग खुद सोचकर बताइए, क्या कोई मुसलमानों को बड़े आसानी के साथ में फंसाया जा सकता है या फिर नहीं? सोच कर देखिए, जब पुलिस वालों से ये पूछा जा रहा है आखिर आप लोगों के पास बिना नंबर प्लेट की मोटरसाइकिल क्यों है, वो भी दो दो, तो पुलिस वालों के पास जवाब होता है कि सरकारी गाड़ी में कोई नंबर प्लेट होता ही नहीं। चपरासी से लेकर नेता मंत्री तक हर किसी के गाड़ी पर नंबर प्लेट होना जरूरी है और होता भी है। और ऐसे में उस भीड़ में, उस दंगे में आप लोग खुद सोचकर देखिए, बिना नंबर प्लेट की मोटरसाइकिल हल्द्वानी में पुलिस वालों के पास क्या हो रहा था, उसका क्या इस्तेमाल की जा रही होगी। खैर दोस्तों, अब आप लोग इसको देखकर बताइए आखिर ये देश में चल क्या रहा है। 2014 के बाद से ये चलता आ रहा है या फिर 2014 से पहले भी ये हो रहा था? पहले जरा इसको देख लीजिए।
वो हिंदू ही क्या जो अपना धर्म न पहचाने। ये है भगवान श्री राम के दीवाने। फिर क्या राजा क्या सिंहासन, की परिभाषा पावन।
तो देखा दोस्तों, हमारे बदलता भारत का तस्वीर किस तरह से मुसलमानों के साथ व्यवहार किया जा रहा है, किस तरह से मस्जिद के आगे नाचा जा रहा है, किस तरह से मस्जिद के ऊपर चढ़कर अपना झंडा लगाया जा रहा है। क्या ये पहले भी हो रहा था या फिर 2014 के बाद से ये चलता आ रहा है? आप लोग खुद सोचिए। एक लोकतांत्रिक देश में, डेमोक्रेटिक देश में इस तरह से सब कुछ हो रहा है और सारे के सारे मूकबधिर बने हुए हैं। नेता मंत्री से लेकर जज तक, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक सारे के सारे चुप हैं। ये तो था हमारे बदलते भारत का गली मोहल्ले की तस्वीर, लेकिन संसद के अंदर क्या चल रहा है आप लोग खुद देखिए। कभी किसी को कटुआ बोल दिया जाता है तो कभी संसद में खुलेआम धमकाया जाता है। आप लोग खुद देखिए किस तरह से एक एमपी दूसरे एमपी को धमका रहा है।
अभी मैंने एक ओवैसी जी को बोलते सुना कि पुरुषोत्तम मर्यादा राम जी के बारे में कि हम उनका आदर करते हैं, सत्कार करते हैं, सम्मान करते हैं। करना पड़ेगा, इस देश में रहना है तो जय श्री राम बोलना पड़ेगा।
तो देखा दोस्तों किस तरह से एक एमपी दूसरे एमपी को खुलेआम धमका रही है। पूरे देश के लोग, करोड़ों लोग संसद देखते हैं। अगर संसद में ये हाल है तो फिर गली मोहल्ले में क्या हाल होगा, आप लोग खुद सोचकर बताइए कि भारत में रहना होगा तो जेएसआर का नारा देना होगा, जेएसआर बोलना होगा। तो आप लोग खुद सोचकर देखिए, एक लोकतांत्रिक देश में, डेमोक्रेटिक देश में ये सब हो रहा है और सारे के सारे मूकबधिर बने हुए हैं। और कुछ पत्रकार, कुछ गोदी मीडिया ये सवाल करते हैं, कहाँ मुसलमानों के साथ जुल्म हो रहा है, कहाँ माइनॉरिटी के साथ में जुल्म हो रहा है, ये सब इनको दिखाई नहीं दे रहा है। खैर दोस्तों, यही था खबर। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वरना गाली देकर निकल जाइएगा, क्योंकि मैं हूं तो आखिर मुसलमान ही, और मुसलमानों को गाली देना एक आम सी बात हो गई है।